Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. आज हम इंडियन post office job के बारे में जानेंगे। आप कैसे bhartiya dak vibhag में जॉब ले सकते हैं, कौन-कौन से पद होते हैं, कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं इंडियन post office में, एंड इन पदों पर भर्ती के लिए क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड होती है, एज लिमिट क्या होती है, सैलरी क्या रहेगी, और अगर आप इसमें जॉब चाहते हैं तो आप कहां पर इसका नोटिफिकेशन देख सकते हैं, कहां पर आपको देखना होगा, अप्लाई आप कैसे करेंगे, ये सारे पॉइंट्स हम इस वीडियो में कवर करेंगे। सो, अब अगर आप भी चाहते हैं post office में जॉब करना तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए या आपके लिए थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। bhartiya dak vibhag में बहुत से अलग-अलग पद होते हैं, अलग-अलग पोस्ट होती हैं, जिनके लिए tenth pass, twelfth pass and graduate candidate eligible होते हैं। यहाँ तक कि अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपने कंप्यूटर में कोई डिप्लोमा किया हुआ हो, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सो, कोई भी कैंडिडेट अगर इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन रखता है तो वह bhartiya dak vibhag में जॉब ले सकता है, इंडियन post office में जॉब ले सकता है। ये एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में ये आता है। सो सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, लेकिन इसकी जो भर्ती है वो स्टेट लेवल पर होती है। ऑल इंडिया में पोस्ट सर्कल्स हैं अलग-अलग, ये अलग जिस भी सर्कल से आप या जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वहाँ पर पोस्ट सर्कल से रिलीज होती हैं जब भी वैकेंसीज, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई यहाँ पर दोनों तरह से हो सकता है, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। जब भी वैकेंसीज रिलीज हो आप उसमें चेक कर लीजिएगा एप्लीकेशंस कैसे इनवाइट किए जा रहे हैं, ऑनलाइन इनवाइट किए जा रहे हैं या ऑफलाइन इनवाइट किए जा रहे हैं। अगर ऑफलाइन इनवाइट किए जा रहे हैं तो जिस भी सर्कल से वैकेंसीज आउट हुई हैं उसी सर्कल के एड्रेस पर आपको सेंड करना होगा। और अगर ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए जा रहे हैं तो इंडिया पोस्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाएंगे, वहां से आपको नोटिफिकेशन लिंक मिलेगा और अप्लाई करने के लिए भी लिंक मिल जाता है। सो वहां से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया पोस्ट की जो A P post dot in official site है वहां से आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी की। इंडियन post office में अगर आप जॉब चाहते हैं तो क्या एलिजिबिलिटी आपके पास होना चाहिए। First, Indian citizen can apply. So आपका इंडियन सिटीजन होना जरूरी है। सेकंड, जैसा कि अभी मैंने बताया अलग-अलग पोस्ट होती है तो जो रिक्वायर्ड या इसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो भी डिफरेंट डिफरेंट होती है। तो कम से कम आपका टेंथ पास होना जरूरी है अगर आप इंडियन post office में जॉब चाहते हैं। थर्ड, लोकल लैंग्वेज की आपको नॉलेज होनी चाहिए। जैसे कि ऑल इंडिया में अलग-अलग सर्कल्स होते हैं तो सभी सर्कल्स के लिए लोकल लैंग्वेज भी अलग-अलग होती है। अगर आप मध्य प्रदेश, यूपी या छत्तीसगढ़ में अगर देखें तो यहाँ की लोकल लैंग्वेज हिंदी है। सो आप जिस भी सर्कल से अप्लाई कर रहे हैं लेकिन वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको आनी चाहिए। थर्ड है कंप्यूटर सर्टिफिकेट। किसी किसी पोस्ट के लिए कंप्यूटर सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होता है, कम से कम सिक्सटी डेज का, दो महीने का कम से कम आपका एक सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। सभी पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड नहीं है, किसी किसी पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड रहता है।
इसके बाद है टाइपिंग। टाइपिंग भी सभी पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड नहीं है, कुछ पोस्ट हैं जिसके लिए टाइपिंग मांगी जाती है। इसी तरह से ड्राइविंग लाइसेंस भी, अगर आप ड्राइविंग जो ड्राइवर की जो पोस्ट रहती है उसके लिए आप अप्लाई करते हैं तो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। क्योंकि हम यहाँ पर पोस्ट ऑफिस की जो भी ओवरऑल पोस्ट वैकेंसीज रहती हैं उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए मैंने आपको ये एलिजिबिलिटी बताई है। पोस्ट वाइज अगर आप चाहेंगे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं पोस्ट वाइज भी सभी की एलिजिबिलिटी के बारे में अलग अलग सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगी। और हाँ, अगर आप एक स्पोर्ट्स पर्सन हैं, स्पोर्ट्स कोटे से बिलोंग करते हैं, तो स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भी अलग से नोटिफिकेशन रिलीज़ होता है अलग अलग पोस्ट के लिए। तो अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं, स्पोर्ट्स कोटे में अगर आप आते हैं तो आप उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे एज लिमिट की। एज लिमिट कितनी रहती है, तो उसी पोस्ट के लिए अगर हम ओवरऑल देखें तो मिनिमम एज आपकी 18 होना चाहिए। किसी भी पोस्ट के लिए कम से कम आपका जो भी ट्वेल्थ लेवल तक की पोस्ट रहती है उसमें आपका कम से कम 18 साल होना चाहिए। और ग्रेजुएशन लेवल की जो पोस्ट रहती है उसमें कम से कम आपका 20 से या 21 साल होना चाहिए। एंड मैक्सिमम आपका 40 ईयर, 40 साल। सो 18 से 40 साल तक के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अलग अलग पोस्ट के लिए, क्योंकि अपर एज लिमिट भी अलग अलग पोस्ट के लिए डिफरेंट डिफरेंट रहती है। किसी किसी में ट्वेंटी सेवन रहती है, किसी में थर्टी टू रहती है, लेकिन हम यहाँ पर ओवरऑल देख रहे हैं सो 18 से 40 साल एज लिमिट होना चाहिए अगर आप पोस्ट ऑफिस में जॉब चाहते हैं। ये जनरल कैंडिडेट के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, like S C S T candidate को फाइव इयर्स तक का रिलैक्सेशन मिल जाता है, ओबीसी कैंडिडेट को थ्री इयर्स का, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को टेन इयर्स का, पीडब्ल्यूडी ओबीसी कैंडिडेट को thirteen year and PWD S C S T candidate को फिफ्टीन ईयर तक का रिलैक्सेशन मिल जाता है। सो ये तो हुई एज लिमिट की बात, एज लिमिट आपकी कितनी होनी चाहिए। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे पोस्ट के बारे में। पोस्ट ऑफिस में कितनी आ, कितने पद होते हैं, अलग अलग तरह की जो पोस्ट होती हैं उनके बारे में हम जानेंगे। वैसे तो बहुत सी पोस्ट होती हैं, लेकिन कुछ सिलेक्टेड पोस्ट मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ जिन पर की सबसे ज़्यादा वैकेंसीज निकलती हैं, हर साल वैकेंसीज आती हैं। जिसमें फर्स्ट है branch post master, assistant branch post master, ग्रामीण डाक सेवक या GDS, postal assistant, sorting assistant, postman, stenographer, staff car driver, mail guard, Hindi typist या ट्रांसलेटर। ये कुछ पोस्ट हैं जिन पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी नोटिफिकेशन रिलीज होता है। अब हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली, यानी अगर आप टेंथ बेस पर चाहते हैं तो किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आफ्टर टेंथ आप स्टाफ कार ड्राइवर पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ग्रामीण डाक सेवक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग स्टाफ एंड पोस्टमैन, ये चारों पोस्ट के लिए आप टेंथ के बाद अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर आप चाहते हैं आफ्टर ट्वेल्थ अप्लाई करना, कौन-कौन सी पोस्ट रहेंगी जिन पर आप अप्लाई करेंगे।
आफ्टर ट्वेल्थ आप postal assistant, sorting assistant, stenographer, mail guard, Hindi typist, ये पोस्ट हैं जिनके लिए आप ट्वेल्थ बेस पर अप्लाई कर सकते हैं। जीडीएस की जो वैकेंसी है, ग्रामीण डाक सेवक की जो वैकेंसी है, इसके लिए आप इसकी ऑफिशियल साइट जो A P post dot in है वहाँ पर आप इसका नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। सर्कल वाइज रिलीज होता है एंड वहीं से आप इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं। पीए एंड एसए की वैकेंसी के लिए एसएससी सीएचएसएल के द्वारा भी वैकेंसी नोटिफिकेशन रिलीज होता है, जो अभी एसएससी सीएचएसएल का नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था। सो, अगर आपने अप्लाई किया होगा तो आपको पता होगा पीए एंड एसए की पोस्ट इसमें भी रहती है। सो, आप अगर चाहें तो एसएससी सीएचएसएल की के लिए अप्लाई करके भी आप पीए एंड एसए के लिए आप जॉब ले सकते हैं। सो, ये तो थी टेंथ एंड ट्वेल्थ बेस पर कौन कौन सी पोस्ट है जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके अलावा जो अदर पोस्ट होती हैं उनके लिए graduate candidate and post graduate candidate eligible होते हैं। अब हम बात करेंगे सैलरी की। यहाँ पर भी हम उन्हीं पोस्ट के बारे में बात करेंगे जिनकी की सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आती हैं। हर साल नोटिफिकेशन रिलीज होता है और बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसीज आउट होती हैं। सो, इसमें सबसे पहले है जीडीएस, ग्रामीण डाक सेवक। इसके लिए दस हज़ार से पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार पर मंथ तक सैलरी रहती है। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार per month, postal assistant and sorting assistant के लिए पच्चीस हज़ार से अस्सी हज़ार per month, postman and mail guard के लिए इक्कीस हज़ार से सत्तर हज़ार पर मंथ तक सैलरी रहती है। इसके बाद अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर की। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहता है? तो अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग सिलेक्शन प्रोसीजर रहता है, लेकिन ज़्यादातर पोस्ट के लिए सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होता है, स्किल टेस्ट होता है एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। किसी किसी पोस्ट पर भर्ती मेरिट के बेस पर भी की जाती है, जैसे आपके टेंथ में जो परसेंटेज है उस परसेंटेज के बेस पर मेरिट तैयार की जाती है और सिलेक्शन किया जाता है। तो ये अलग-अलग पोस्ट वाइज डिपेंड करता है सिलेक्शन प्रोसीजर। मैं आपसे फिर से कहूँगी, अगर आप चाहते हैं पर्टिकुलर किसी पोस्ट के बारे में डिटेल तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पोस्ट से रिलेटेड सारे इंफॉर्मेशन आपको एक सेपरेट वीडियो में प्रोवाइड करूँगी। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने जाना पोस्ट ऑफिस में आप जॉब कैसे ले सकते हैं, कौन-कौन सी पोस्ट होती है और बेसिकली हमने after tenth and twelfth base की जॉब के बारे में डिस्कस किया है। अगर आप चाहते हैं अलग से, जैसा कि मैंने बताया, अलग-अलग जो पोस्ट हैं उन पर डिटेल वीडियो, तो कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.